बोल जयकारा बोल मेरे श्री गुरु महाराज की जय। दयालु paramhans dayal ji महाराज की जय। गुर की मूरत मन में ध्यान, गुर के शब्द मंतर मन मान। गुर के चरण हृदय लै धारो, गुरु पार ब्रह्म सदा नमस्कार। मत को भरम भुले संसार, गुर बिन कोई ना उतरस पार। भुले को गुरु मार्ग पाया, अवर त्याग हर भगति लाया। जन्म मरण की गुरु त्रास मिटाई, गुरु पूरे की बेअंत वड्याई। गुरु प्रसाद उर्द कमल विकास, अंधकार में भयो प्रकाश। जिनकी आसो गुर ते जानिया, गुर किरपा ते मुगद मन मानिया। गुरु करता गुरु मेरा करने योग, गुरु परमेश्वर है भी होग। कहो नानक प्रभु एहो जनाई, बिन गुरुमुख ना पाइयो भाई। पंचम पातशाह गुरु अर्जुन देव जी महाराज शहीदों के सरताज द्वारा रचित गोंड राग में निबंध यह एक शब्द भी बहुत प्यार सहित बोला जाता है। इस शब्द में गुरु भक्ति का सारांश पेश किया गया है। वे अनुभवी महापुरुष फरमाते हैं, श्री गुरुदेव जी की दिव्य मूर्ति को मन मंदिर में बसाओ, प्रत्येक समय उसका ध्यान धरो, श्री गुरु वचनों को मंत्र समान मानो। अर्थात जैसे मंत्र को बहुत श्रद्धा पूर्वक बार बार जपा जाता है, इसी प्रकार गुरुदेव के प्रत्येक शब्द को मन में मंत्र समान मानो।
गुरुदेव के श्री चरणों को हृदय में आसीन करो। गुरुदेव पार ब्रह्म परमेश्वर हैं, ऐसा जानकर उनको आदरपूर्वक नमन एवं प्रणाम करो। जिसके दिल में यह भ्रांति हो कि बिना गुरुदेव के कोई भव सागर से पार उतर सकता है, उसे यह भ्रांति दिल से निकाल देनी चाहिए। कोई इस भूल में ना रहे कि हम बिना गुरु कृपा के मोक्ष द्वार में प्रविष्ट हो सकेंगे। अब गुरु साहिब के उपरोक्त कथन की व्याख्या इस प्रकार है। श्री गुरुदेव जी ने भूले भटके जीव को सत्य मार्ग पर लगाया, उसे यम की यातना और संसार की मिथ्या आसक्ति से छुड़ाकर ईश्वरीय भजन और भगवत सिमरन में लगाया। पूर्ण सतगुरुदेव जी की महिमा अनंत है। उन्होंने जीव पर परम कृपा करते हुए उसके जन्म मरण का भय मिटाया। श्री गुरुदेव जी की दया से उल्टा हृदय कमल सीधा हो गया अथवा खिल उठा। हृदय का अज्ञान अंधकार मिट गया और सर्वत्र ज्ञान का प्रकाश फैल गया। जिसने जो कुछ भी शुभ कर्म और मान प्रतिष्ठा प्राप्त की, इसका श्रेय गुरुदेव को दया तथा यही समझा कि मैं कुछ भी नहीं, गुरुदेव ही सर्व समर्थ हैं। इस प्रकार गुरु कृपा से ऐसे निर्माण सेवक का मन आनंद से विभोर हो उठा, उसे सच्ची प्रसन्नता मिली। गुरुदेव ही कर्ता पुरुष हैं, वे सब कुछ करने में समर्थ हैं। गुरुदेव ही पार ब्रह्म परमेश्वर हैं और भविष्य में भी गुरु सत्ता ईश्वर तत्व पर कभी भी अविश्वास नहीं हो सकता, अर्थात ये बात त्रिकाल सत्य है। इस शब्द की अंतिम दो पंक्तियों में गुरु साहिब यही दर्शा रहे हैं कि प्रभु कृपा से इस तथ्य का ज्ञान हुआ कि गुरुदेव के बिना किसी ने भी आज तक मोक्ष पद तथा जीवन मुक्ति नहीं प्राप्त की। मोक्ष के दाता श्री सतगुरुदेव जी हैं।
बोल जयकारा बोलो साचे दरबार की जय।